ये कुछ शब्द रचना चक्र हैं हिंदी का टीएलएम। मात्रा ज्ञान के बाद इनसे बच्चों को शब्द रचनाएं बहुत ही आराम से सिखाई जा सकती हैं खेल खेल में। इन शब, इन शब्द रचना चक्रों को बच्चों को ग्रुप्स में दे दिया जाता है। जैसे एक ग्रुप के बच्चों को दे दिया जाता है और वो सब मिलकर इसमें से शब्द बनाते हैं। जैसे एक चक्र घूमता है, का र कार, काल काल, ना न नान, मा प माप, और उनको समय निर्धारित कर दिया जाता है। जाप जाप, जाला जाला। इस तरह से बच्चे इस इस चक्र को घुमाकर अलग अलग शब्द बनाते हैं और पाँच मिनट का समय दे दे दिया जाता है और उसमें जो ग्रुप सबसे ज़्यादा शब्द निर्माण करता है वह जीत जाता है। ये एक तरह से एक प्रतियोगिता भी हो जाती है और बच्चों को शब्द निर्माण करने का एक नया तरीका भी मिल जाता है। वो खेल खेल में सीखते हैं। अलग अलग चक्र पर अलग अलग मात्रा के शब्द बने होते हैं। तो इस मात्राओं को इस तरह से घुमाकर चील चील, इस तरह से बच्चे सार्थक शब्द बनाना भी सीखते हैं कि अगर उन्होंने चीछ चीच कोई शब्द नहीं है तो अगर वो ये लिखते हैं तो इस शब्द को नहीं माना जाता। तो वो इस तरह से आ, सही सार्थक शब्द बनाना भी सीखते हैं और बोलना भी सीखते हैं और लिखना भी सीखते हैं। वो साथ साथ एक बच्चा लिखता जाता है और जैसे कुछ बच्चे मिलके बनाते जाते हैं तो उससे पूरा ग्रुप वर्क हो जाता है और एक कंपटीशन भी होता है और बच्चे नए नए शब्दों का निर्माण करना सीखते हैं। कक्षा एक में शब्द निर्माण का ये टीएलएम बहुत ही उपयोगी सिद्ध हुआ है। मेरी कक्षा में मैं इसे प्रयोग करती रहती हूँ और इससे बहुत से बच्चों को जानकारी मिलती है। धन्यवाद।